वेलकम टो मैं यूटूब चैनल इस वीडियो में मैं आज आज आपको बताने वाला हूँ कोईन इमेच एडिट मोडल के बारे में और इसको हम रूं करके भी देखने वाले हैं तो हली में अली बावा ने इस मौडल को रिलेस किया है ये एक पाफ़ एयीमेज जनुरेटर मोडल है तो मैं इसके बारे में आपको थव्रा सा बटा देता हूँ यह एक ऐसा AI model है जो आपके करेक्टर को कंसिस्टेंट रखके उसको एडिट कर सकता है जिसके आप इन एक्जाम्पल में देख सकते हैं and here is another example replace the background of the sunny beach with the scene featuring fine sand, gentle waves and clear blue sky तो इसने काफी अच्छे से इसको इसका background change कर दिया और shadow भी बनाई है जो कि काफी एक्तम real लग रही है तो यह बहुत अच्छा है and another example is this इसको हमने एक input image दिया and then इसने क्या किया इसके किबले style में convert कर दिया और उसके क्वैन भी लग दिया तो इसके काफी अच्छा है same इसने कार्टोन 3D style के साथ किया है और चिबले style के साथ भी किया है and the another is की हम इसमें से objects को भी remove कर वा सकते हैं just by prompt अब दिख सकते हैं यहां पे और हमने prompt दिया and remove the hair from the palette तो इसने hair को भी remove कर दिया and the another is यह text को भी edit कर सकता है so here क्या था change the word turn as you can see it looks like this and to turn now इसने इसको अच्छे से edit कर दिया same with this example and आप देख सकते हैं इस model से हम कुछ इस type की images को create कर सकते हैं thread means यह एक uncensored model भी है मतलब इस पे कोई थोड़े restriction नहीं है so and the other is this इसके इसके अदर आप देख सकते हैं कि इसने N के किलर को orange से blue कर दिया but इसने कुछ भी other चीज में changes नहीं किये just जो हमने prompt में दिया था वे इसने change किया मतलब इसका prompt adherence काफे अच्छा है prompt को काफे ची दरीके से follow करता है so this video में हम इसे test करने वाले है so let's start the video इसमें मैं when image edit को use करने के लिए model का use करने वाला हूं don't worry आपको इसके अंदर सब चीज फ्री में बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं आपको इसके अंदर कोई credit और debit card को use करने की कोई जोड़त नहीं है जैसी आप इसके अंदर अकाउंट करोगे आपको इसके अंदर फाइब डॉलर का credit मिलेगा मैं इसको आपको बादें विताऊंगा कि आप इसको अप्टो एटी डॉलर तक कैसे extend कर सकते हैं वो बिलको फ्री में without any credit or debit card को add की वे इसके लिए मैं एक notebook को create कर लेता हूं नाव अगर notebook is created तो let me select the GPU मैं इसके अंदर कोई भी 20GB वाला GPU select कर लेता हूं तो इसके अंदर 20GB वाला GPU अफ लेवल नहीं है तो मैं इस 24GB वाला GPU NVIDIA L4 को select कर लेता हूं let's click on save changes now let kernel to restart now it's started successfully अब आपको करना है इसको कार्ट देना है मैं आपको इस code का लिंक वीडियो के description में देदूंगा आप आहांसे से copy कर सकते हैं आपको इसे यहां पे पेस्ट करना है then आपको इसे रेंट करना है आपको फिर कुछ इस टाप का URL दिखेगा आपको इसे कॉपी करके अपने address वार में खुलना है ब्राउसर के आपको सामने एक VS code कुल जाएगा that's not a VS code it's a code server let me select dark theme then आपको क्लिक करना है open folder पे then आपको root folder select करके ok कर देना है now select trust all authors then आपको इहां पे एक new file को create करना है जिसका नाम होगा setup.sh आपको इसे यहां से copy करना है then यहां पे paste करना है then मैं टर्मिल को open कर देता हूँ इसको executable permissions देते हैं then chmode space plus x setup.sh then इस file को मेरें करना है sh setup.sh यह करेगा यह comfy UI, comfy UI manager और hugging face से सारे models को download कर देगा जो हमें जरुवत है so इसके नदा थोए से time लग सकता है क्यों कि यह जो model है यह 19 GB का है so that's why we require 20 GB VRAM for that now we have our Morris store तेन आपको यह करना है आपको comfy UI वाला directory में जाना है then आपको command रिखनी है python main.py इससे क्या होगा यह comfy UI स्टार्ट हो जाएंग now comfy UI स्टार्ट हो चुका है आगी यह port 8188 पर रून करना है so हमें इससे forward करना पड़ेगा तो मैं पूर्च वाले सेक्शन में जाकी इस port को forward कर देता हूं so मैं इस port को forward कर दिया है then आपको सामें इस type का pop up आएगा get started retented से cut कर देना है then आपको मैं एक फाइल का link दूँगा basically वो json work फे होगा इस quen image quen image edit का जो की यह workflow जो है वो official workflow है quen image edit का आपको इसके ने कुछ भी changes करने की जोड़ती है just आपको image upload करना है and you are ready to go so आपको यहां पर क्या करना है आपको यहां पर image upload करना है तो मैं भी एक image को यहां पर upload कर देता हूं let's run the workflow आपको इसके पर जोड़ नेए यह workflow रण होने में आपको तो आपको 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 क्योंकि इसके अंदर आपी 20 steps selected है जो कि मैंने officially जितने थे उतनी रखे हैं कुछ भी change नहीं किया है ज्यादा steps में ज्यादा श्री quality मिलती है और आपको इसको बहुत ज्यादा भी नहीं करना है क्योंकि बहुत ज्यादा करने के बाद क्या होगा कि quality और कम हो जाती है ज्यादा आपका computer resource लिस्ट होता है आप देख सकते हैं यहाँ पर GPU 20 GB जिसका वीरेंक अब जूब कर रहा है और 100% व्यूटलाइज हो रहा है पिरको एक image को इसको बनाने के लिए मैंको लगबग 3 minutes तक बेट करना पादा था L4 GPU के अगर आपके पास multi GPU है और लगेते हैं आप इससे faster GPU select कर सकते हैं आपको जल्दी result समिल जाएगा आप देख सकते हैं इसमें अच्छी तरह से image को deep blur कर दिया है और तो मैं तोड़ा से इसमें कुछ और enhancement करता हूं और मैं इसे hair color को white करता हूं और background को blue करने के लिए prompt दाल दिया है so wait करते हैं so यह भी 3 minutes 6 seconds में complete हुआ है इसका image generation so आप देख सकते हैं इसमें कुछ step की image मैंने input में दी थी and then आमने output कुछ step की image मिल रही है so आप देख सकते ही prompt को कितनी अच्छी तरीके से follow कर रहा है so thank you thanks for watching my video और आपको मैं एक चीज़ बताता हूं कि आप इसके अंदर free $80 का credit कैसे claim कर सकते हैं so इसके लिए मैं इसे stop करता हूं तेरा को क्या करना है आपको back चले जाना है आप देख सकते हैं मेरे पास अभी $4.59 का credit है तो इसके लिए आपको new tab में जाना है और आपको यहां पर लिखना है AI Engineer Pack आपको सबसे पहरे खोरेसर सबसे पहले आपको । अपको साइं करना ही इसे जाना है नीचे आप यहां को पर मॉलेल देख जाएं के Chris don't worry, आपको $80 तक आपको गाइड में जाएंगे इस पर so मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ then इस लिंक पर क्लिक करना है then आपको सामने कुछ इस तक का फॉर्म आ जाएगा आपको यहाँ पर अपना नेम डालना है और जिस एमेल से अपने मोडल का अकांट क्रेट के है वो एमेल दला है then what is your model workspace इसके अंदर आपको अपने model workspace की आडी डाले आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं मैं इसे यहाँ पर पेस्ट करता हूँ हमने model workspace की आडी को then redeem code enter करता है आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं then click करने submit नुमा आप जैसा की देख सकते हैं हमें model की 79 डोला का credit इंल चुका है thank you thanks for watching my video please like subscribe and share this video with your friends अज़एंग प्राषब आप है